जेनिफर लोपेज का एक इवेंट हुआ है Saudi Arabia में और वो चर्चा का विषय बन गया। आप मेरे पीछे देख सकते हो कि Jennifer Lopez performs in plunging fringe body suit at Riyadh, netizen slams double standard in Saudi Arabia. Jennifer Lopez का एक इवेंट होता है Saudi Arabia में और वो क्यों चर्चा का विषय बन जाता है और क्यों डबल स्टैंडर्ड कहा जाता है उसे Saudi Arabia के लिए कि ये Saudi Arabia का डबल स्टैंडर्ड शो कर रहा है, इसे हम जानेंगे इस सेशन में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विशिष्ट मिश्रा और स्वागत करता हूं आप सभी का स्टडी आईक्यू के इस यूपीएससी आईक्यू चैनल पर। दोस्तों, जेनिफर लोपेज के इस इवेंट से उपजे इशू की बात करें उससे पहले अगर आप स्टडी आईक्यू के किसी कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, यानी कि यूपीएससी की तैयारी के लिए अगर आप कोई कोर्स ज्वाइन करने का सोच रहे हैं तो इस समय आपके लिए foundation batch, prelims to interview foundation batch, morning batch है, ये 25 नवंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। इसका एक्चुअल प्राइस आप देखोगे तो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ है, लेकिन अगर आप मेरे कोड वी एम लाइव को यूज करेंगे, वी एम लाइव आप यूज करेंगे तो ये जो सत्तर हज़ार का कोर्स है मात्र उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, करीब करीब तीस हज़ार को आपको मिल जाएगा। इतना बड़ा डिस्काउंट शायद आपको किसी और कोड पर ना मिले, लेकिन अगर आप V M code, V M live code का यूज़ करेंगे तो आपको ये बहुत बड़ा डिस्काउंट मिलेगा। आइए हम अपने इशू पर आते हैं और बातचीत करते हैं आखिर हुआ क्या है। जेनिफर लोपेज का इवेंट कहीं भी हो वैसे तो चर्चा का विषय बन ही जाता है, लेकिन Saudi Arabia में हुआ और इतना चर्चा का विषय क्यों बन गया? रीजन ये है कि Saudi Arabia एक कंट्री ऐसी रही है जो आज से कुछ साल पहले अपने रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म और कह सकते हो कंजर्वेटिज्म के लिए जानी जाती रही, जहां पर महिलाओं को इवन अपने वस्त्र चुनने की, अपने अटायर को सेलेक्ट करने की आज़ादी नहीं रही है। उस देश के अंदर किसी रिवीलिंग अटायर में आप कह सकते हो कि जेनिफर लोपेज जैसे आर्टिस्ट का कोई इवेंट होता है तो ये वास्तव में Saudi Arabia के लिए भी और दुनिया के लिए माइलस्टोन हो जाता है, क्योंकि एक कंट्री जो कंजर्वेटिज्म को फॉलो करती है और एक्सट्रीम कंजर्वेटिज्म में रही है काफ़ी लंबे समय तक, और काफ़ी लंबे समय तक रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म जैसी फिलॉसफी वहां पर प्रिवेल की है, तो उस कंट्री में जेनिफर लोपेज का इवेंट होना, कंसर्ट होना वास्तव में एक बड़ी बात तो है ही। लेकिन इसके साथ साथ इस मुद्दे को लोग डबल स्टैंडर्ड के रूप में क्यों देख रहे हैं Saudi Arabia का, इस पर हम चर्चा करेंगे। पहले हम देखते हैं कि लोग कह क्या रहे हैं इस बारे में। Saudi Arabia has drawn praise on social media for the country's drastic transformation in just a few years. Days ago, Jennifer Lopez performed wearing a revealing leotard in Riyadh just a few years ago. Women were now not allowed to even show their skin. Just a few years ago, women were not allowed to even show their skin. एक यूजर ने लिखा है ट्विटर एक्स पर, ठीक है, A woman dressing like this would have been unthinkable, would have been unthinkable in Saudi Arabia just a few years ago, cheered another user. तो ये सारी बातें कही जा रही हैं कि Saudi Arabia में ऐसा सोच पाना भी असंभव था, क्योंकि उसी Saudi Arabia ने जिसने 2018 में अलाउ किया है अपने देश की महिलाओं को कार चलाना। Even they are not allowed to drive car, women are not allowed to drive cars in Saudi Arabia. तो ऐसे Saudi Arabia में जेनिफर लोपेज का इवेंट होना बड़ी बात है। 2015 में इवेंट उन्होंने, आप देखोगे तो मैंने आपको पहले भी दिखाया यहाँ पर कि जो रिस्ट्रिक्शंस थे, एबॉलिशिंग द मैंडेटरी बुर्का, 2015 में इन्होंने मैंडेटरी बुर्का पर रिस्ट्रिक्शन, मैंडेटरी बुर्का जो एक अटायर होता है मुस्लिम महिलाओं का, वो रिस्ट्रिक्शंस हटाए। तो इतनी तेजी से 2015 के कुछ ही दिनों बाद 2018 में उन्होंने महिलाओं को कार चलाने की भी आज़ादी दी और आज 2024 में वहां पर जेनिफर लोपेज का इवेंट होता है। अगर आप जाओगे थोड़ा सा इतिहास में तो देखोगे कि Saudi Arabia जो कि वाहिज्म की भूमि रही है, इस्लामिक ट्रेडिशंस को फॉलो करती है, इस्लामिज्म में एक प्रमुख धार्मिक स्थल के रूप में भी जाना जाता है Saudi Arabia को, और यहाँ तक कि इतने ट्रेडिशनल वैल्यूज वहां पर फॉलो किए जाते हैं कि उसको कंजर्वेटिज्म और रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म की कैटेगरी में भी कभी-कभी रख दिया जाता रहा है पिछले कुछ वर्षों में। लेकिन कुछ वर्षों में, पिछले एक दशक में आप कह सकते हो, एक दशक से भी कम समय में इन्होंने महिलाओं को कार चलाने की आज़ादी दी, महिलाओं को अपने वस्त्र चुनने की भी आज़ादी दी। बहुत स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट के लिए भी Saudi Arabia जाना जाता है। आखिर ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ कैसे Saudi Arabia में? Saudi Arabia में लगभग 1938-40 के आसपास तेल खदानों की खोज हो रही थी, रिजर्व आयर निकल रहे थे, दुनिया जो है कॉलोनियल पीरियड से बाहर आ रही थी। उसी दौरान 50 के दशक में दुनिया जब कॉलोनियल पीरियड से बाहर आ रही थी तो नए नए कंट्रीज इंडस्ट्रियलाइजेशन वाली फेज में जा रहे थे और इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए आप सभी को पता है क्रूड ऑयल, फ्यूल इत्यादि की जरूरत पड़ती है। सभी कंट्रीज के लिए ये एक आप कह सकते हो कि ज़रूरत थी क्रूड ऑयल, और वो सप्लाई करने में Saudi Arabia was one of the largest producer of crude oil. तो इनकी इकॉनमी पूरी तरह से किस पर डिपेंडेंट थी? क्रूड ऑयल पे। और उन्होंने अपनी इकॉनमी को क्रूड ऑयल से ही बहुत बड़ी इकॉनमी बना लिया लगातार वर्षों में, आने वाले वर्षों में। लेकिन धीरे धीरे जब 21वीं शताब्दी आती है, in twenty first century, when world adopted, when world started adopting non-conventional energy resources, when one started, when the world started shifting towards the non-conventional energy resources, Saudi Arabia ने ये महसूस किया कि अब उसकी ये जो क्रूड ऑयल वाली इकॉनमी है वो बहुत लंबे समय तक सस्टेन नहीं कर पाएगी। क्रूड ऑयल वाली जो इकॉनमी है उससे उनको शिफ्ट करना पड़ेगा अगर उनकी इकॉनमी को इसी तरह रहना है। तो ये आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं जैसे भारत ने 1991 के दशक में, 1990 के दशक में, नाइन्टीज़ के टाइम पर अपनी इकॉनमी को ओपन किया और उसी टाइम पर इंडिया में डिफरेंट टाइप के कल्चर, उसी टाइम पर बॉलीवुड मूवीज़ का ट्यून बदल जाता है, उसी टाइम पर हमारे यहाँ ब्यूटी पार्लर के कल्चर आ जाते हैं, उसी टाइम पर हमारे यहाँ कॉस्मेटिक्स की डिमांड बढ़ जाती है, उसी टाइम पर आ, हमारे यहाँ के अटायर जो है वेस्टर्न अटायर से काफ़ी मैच करने लगते हैं, सिमिलैरिटी आ जाती है। तो 90 के दशक में जिस तरह से भारत में तेजी से परिवर्तन हुए, कुछ उसी हिसाब से परिवर्तन होना शुरू हो गए हैं वहां की ट्रेडिशनल वैल्यूज में Saudi Arabia. ऐसा क्यों है? क्योंकि वहां की सरकारें अब ये समझ चुकी हैं कि तेल पर डिपेंडेंसी बहुत समय तक काम नहीं करेगी। अब इनको अपने प्रोडक्ट्स का डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा, ट्रेड डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा, कुछ अल्टरनेट ट्रेड्स कंट्री के साथ अल्टरनेट ट्रेड्स पर कोलैबोरेशन करना पड़ेगा। और इसके लिए जरूरत होगी कि अपनी जो ये कंजर्वेटिज्म वाली फिलॉसफी है, अपनी जो ये रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म है, इससे बाहर आना होगा। तो इसी क्रम में आप समझ सकते हैं वहां के जो आ, किंग हैं, या आप कह सकते हैं वहां के जो समय प्रमुख हैं मोहम्मद बिन सलमान, ये अपनी प्रोग्रेसिव वैल्यूज के लिए, अपनी प्रोग्रेसिव माइंडसेट के लिए, अपने सी प्रोग्रेसिव थॉट्स के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने तेजी से काफी फैसले लिए हैं जिसकी इन जिससे लोगों के मन में Saudi Arabia के लिए जो ये रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म और कंजर्वेटिज्म वाली सोच बनी है वो तेजी से उनमें परिवर्तन आए। लोग Saudi Arabia को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन की तरह से भी देखें, लोग Saudi Arabia में मूवी बनाना, फिल्में बनाना इत्यादि उस तरह के डेस्टिनेशन के रूप में भी देखें, तो यानी कि वो अपनी इकॉनमी को डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, अपनी इकॉनमी के लिए अल्टरनेट सर्च कर रहे हैं Saudi Arabia के लोग। और इसी क्रम में जेनिफर लोपेज का ये कंसर्ट देखा जा सकता है। तो ये कोई एक बहुत बड़ी बात नहीं है। जिस तर्ज पर Saudi Arabia चल रहा है, 2015 में उन्होंने अटायर की स्वतंत्रता प्रदान की, वस्त्र चुनने की स्वतंत्रता प्रदान की, उसके बाद 2018 में महिलाओं को कार चलाने की स्वतंत्रता प्रदान की, और अब जेनिफर लोपेज का कंसर्ट। उसके बीच में भी पहले कई आ, जो है मोटर ग्रांड प्री जो होते हैं, जो जो कार रेसिंग कार्स वाले रेस वगैरह होते हैं, कई इवेंट भी वहां पर हो चुके हैं इस तरह के, ठीक है, मल्टीपल इवेंट्स हो रहे हैं Saudi Arabia में। तो इस तरह के प्रोग्रेसिव माइंडसेट और प्रोग्रेसिव विचारधाराओं को आगे बढ़ा रहा है Saudi Arabia अपनी इकॉनमी को डाइवर्सिफाई करने के लिए, अपनी इकॉनमी को और अल्टरनेट प्रदान करने के लिए। लेकिन उसी बीच जब ये जेनिफर लोपेज वाला कंसर्ट हो रहा था, उसी बीच एक रिपोर्ट भी आती है, इसी दौरान एक रिपोर्ट भी आती है जो ये कहती है कि पिछले एक दशक में Saudi Arabia में अगर सबसे ज्यादा डेथ पेनल्टी दी गई है तो वो 2024 है, वो 2024 है, और उसमें से भी विदेशियों को सबसे अधिक डेथ पेनल्टी दी गई है। तो Saudi Arabia अपने एक काम के लिए और जाना जाता रहा है कि वहां पर बहुत हार्श पनिशमेंट दिए जाते रहे। For their stringent and harshest punishment Saudi Arabia is also known for. तो ये हार्शेस्ट पनिशमेंट और स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट वाली फिलॉसफी पर ये क्यों नहीं काम कर रहे हैं? क्या ये केवल दिखावा मात्र है? जेनिफर लोपेज का कंसर्ट क्या केवल दिखावा मात्र है? क्या ये केवल अपनी इकॉनमी को बैलेंस करने के लिए, क्या ये अपनी केवल इकॉनमी को एक नई ऊंचाई प्रदान करने के लिए, क्या अपनी इकॉनमी को एक अल्टरनेट प्रदान करने के लिए ये सब केवल दिखावा मात्र है कि विभिन्न प्रकार के खेलों का आयोजन, विभिन्न प्रकार के खेलों के लिए होस्ट कंट्री बनना, विभिन्न प्रकार के कंसर्ट्स का होस्ट बनना, कंसर्ट्स आयोजित करना अपने देश में, महिलाओं को उनके वस्त्रों की स्वतंत्रता प्रदान करना इत्यादि, क्या केवल दिखावा मात्र है? लोगों की सोच बदलने के लिए, Saudi Arabia के लिए लोगों की सोच बदलने के लिए केवल किया जा रहा है? वास्तविकता तो कुछ और है। इसी कारण से लोग Saudi Arabia में जेनिफर लोपेज के इस कंसर्ट को, जेनिफर लोपेज के इस परफॉर्मेंस को डबल स्टैंडर्ड कह रहे हैं Saudi Arabia में। तो देखिए, मैं आपको रिपोर्ट शो करना चाहता हूं जिसमें कहा गया Saudi executes more than 100 foreigners in 2024। अभी 2024 खत्म भी नहीं हुआ और इसमें खत्म होने में भी एक महीने से अधिक का लगभग समय है और maximum execution death penalty, maximum death penalty 2024 में। अगर आप ये डेटा 2022 और 2023 का देखोगे तो ये डेटा 34 के आसपास था। 2022 में भी 34 एग्जीक्यूशन, 2023 में भी 30 एग्जीक्यूशन और उसमें से भी मैक्सिमम नंबर्स फॉरेनर्स के हैं। तो इतनी स्ट्रिंजेंट पॉलिसी इन्होंने क्यों बना रखी है, इतना स्ट्रिंजेंट जुडिशियल सिस्टम इनका अभी क्यों है? क्या यहां पर फेयर जस्टिस अभी भी नहीं है? क्या यहां पर लोगों के पास अपने आप को प्रस्तुत करने का इक्वल राइट्स नहीं है? क्या अभी भी उन अधिकारों से लोगों को वंचित करके रखा है Saudi Arabia ने? इन्हीं सब के कारण लोग डबल स्टैंडर्ड के रूप में इसको देख रहे हैं कि एक तरफ जेनिफर लोपेज का कंसर्ट और दूसरी तरफ इतना हार्श पनिशमेंट में Saudi Arabia सबसे आगे है दुनिया के देशों में, जहां पर डेथ पेनल्टी इतनी अधिक मात्रा में, इतनी अधिक संख्या में दी जाती है। तो आप इस मुद्दे से कितने सहमत हैं कि क्या डेथ पेनल्टी सही है, क्या डेथ पेनल्टी एग्जीक्यूशन लोगों को देना चाहिए, क्या डेथ पेनल्टी का पनिशमेंट लोगों को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? आप कमेंट करके बताएंगे यस और नो में। और आप हमारे डिफरेंट कोर्सेज से जुड़ने के लिए, स्टडी आईक्यू के डिफरेंट कोर्सेज से जुड़ने के लिए आप वी एम लाइव कोड का यूज कर सकते हैं, जो कि हमारा फाउंडेशन नवंबर बैच स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट जिसकी 20 नवंबर है। इस सेशन से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। Thank you so much to all of you.